हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। तो आज का वीडियो है हमारा एक ring light के ऊपर। जैसा कि आप सभी को पता है, YouTube पे वीडियो बनाए या फिर कोई शॉर्ट वीडियो आप सभी शूट करते हैं, चाहे आप Instagram या TikTok like just short video आप कोई भी बनाते हैं, तो उसके लिए आपको स्टैंड और एक कैमरे के साथ एक लाइट की जरूरत पड़ती है। ring light आजकल सबसे ज़्यादा ट्रेंड में है और बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि इसकी जो लाइटिंग है वो बहुत ही बेस्ट होता है फेस के लिए स्पेशली। तो उसको कैसे बनाए, और अगर मैं मार्केट की बात करूं तो इसकी जो वैल्यू है बहुत ही ज़्यादा है। अप्रॉक्सीमेट में बात करूं तो 1500, 1800 और बढ़िया से बढ़िया लाइट में बात करूं तो 2000 में आता है। तो मैंने जब मार्केट में पता किया तो इसकी जो कॉस्ट था वो बहुत ज़्यादा। फिर मैंने इसके बारे में पता किया तो पता चला कि यार इसमें तो ऐसा कोई बहुत ही बड़ा रॉकेट साइंस है ही नहीं, ये बहुत ही ईजिली एक असेंबली है जिसको कि मार्केट में बहुत एक हाई वैल्यू के साथ बेचा जा रहा है। तो आप मेरी लाइट को उस लाइट से कंपैरिजन कर सकते हैं जो मेरे सामने आप देख पा रहे हैं। ये लाइट ये मेरी खुद की बनाई हुई ring light है जो कि स्टैंड के साथ जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो इसे बनाने के लिए मैंने 50 से 60 रुपये खर्च किया है। I promise कि इतने ही रुपये लगे, इससे ज़्यादा मैंने नहीं दिया। इसमें मैंने एलईडी 40 रुपये की यूज़ किया हुआ है और बाकी मेरे घर में एक पुराना इमरजेंसी लाइट पड़ी हुई थी काफ़ी टाइम पहले की, कहें तो 2017 या 18 की, अप्रॉक्सीमेट 2 से 3 साल पुरानी मेरे पास कुछ लाइट पड़ी थी जिसे हमने कबाड़ में फेंक रखा था। मैंने उसे यूज़ किया और एज अ रेगुलेटर लाइट को कम और तेज करने के लिए मैंने अपने जो है लाइट में सेट किया हुआ है। तो इसकी जो असेंबली है बहुत ही ईजी है, आप इसको घर में बना सकते हैं और अपने कॉस्ट को बचा सकते हैं। और अगर देखिए वीडियो पसंद आए तो आप इसे लाइक करना, और अगर आप नए आए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल पे 1000 सब्सक्राइबर कर दे ताकि मेरा चैनल मोनेटाइज हो जाए और मैं आपके लिए इस तरह की और बहुत सारी वीडियो ला पाऊँ। सो चलिए आइए वीडियो के
आपको चाहिए कुछ स्ट्रिप जो फोर वोल्ट की, आपको एक चाहिए बाल्टी का ढक्कन सिंपल, एक चाहिए स्नैप कटर जिससे कि आप काटेंगे उसको, और एक चाहिए पाँच वोल्ट का एडेप्टर या फिर कोई भी मोबाइल फ़ोन चार्जर यूज कर सकते हो। सोल्डिंग वायर एंड पेस्ट जो कि सोल्ड करने का काम आएगा। उसके बाद एक आयरन चाहिए उनको आपस में कनेक्ट करने के लिए, then एक डुअल साइड टेप चिपकाने के लिए। और ये जैसा आप सभी देख सकते हैं इस तरीके से आपको इस पर इसे चिपकाना है, आप अपने अकॉर्डिंग दे सकते हैं जैसा भी आपको डिज़ाइन चाहिए। तो जैसा कि आप सभी देख सकते हैं मैंने इन सभी को नीचे की तरफ चिपका के आपस में सॉल्ड कर लिया है। इसमें आपको पोलैरिटी देखनी है, प्लस और माइनस। मैंने यहाँ पे प्लस माइनस को एक साथ सेट किया हुआ है, माइनस माइनस को एक साथ कनेक्ट किया और प्लस प्लस को, और यहाँ लास्ट में मैंने कनेक्शन छोड़ दिया ताकि मैं यहाँ पे इसको क्या करूँ, पावर सप्लाई दे पाऊँ जो कि फाइव वोल्ट का यहाँ पे दिया जाता है, ठीक है। तो ये बहुत ही आसान है, इस तरीके से आप इसको पहले सेट कर लें। और जैसा कि आप सभी देख रहे हैं ये बहुत ही अच्छा लुक आ रहा है इसका। और इन सभी को कनेक्ट करने के बाद आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे ये जो मेरा स्ट्रिप है ये फोर वोल्ट का स्ट्रिप है और इनको जो है इनकी पोलैरिटी पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है। अगर आपने इसके पोलैरिटी पे ध्यान नहीं दिया तो ये जो है बिल्कुल ही मतलब आपका काम नहीं आएगा या फिर आपकी लाइट नहीं जलेगी। कनेक्शन करते टाइम भी आपको देखना प्लस और माइनस किस साइड लगाना है, प्लस के साइड प्लस और माइनस के साइड माइनस, ओके। अब देखिए, अब मैंने इसके साथ एक और रिंग ऐड कर दिया ताकि जो इसकी लाइट है वो थोड़ा ज़्यादा हो, मेरे को मिल सके मेरे अकॉर्डिंग, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसमें दो लेयर सेट कर दिया है। तो आप इस तरीके से कर सकते हैं, ज़्यादा कुछ नहीं किया मैंने, टेप का यूज़ करके मैंने उस पर इसके चिपका के सॉल्ट कर दिया है आपस में, ठीक है। तो ये देखिए आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पे, ये देखिए इन सभी को भी पोलैरिटी का ध्यान दिया, प्लस और माइनस का, और आपस में इन सभी को इसी तरीके से कनेक्ट कर दिया है। और ये बहुत ही लो कॉस्ट में आते हैं, मार्केट में अवेलेबल है। आप जाएंगे मार्केट में तो अप्रॉक्सीमेटली मैंने इसको चालीस रुपये में खरीदा है पूरे की पूरी लाइट के स्ट्रिप को। बाल्टी का डिब्बा मैंने घर से ले लिया। ये देखिए ये है मेरा स्ट्रिप जो कि मैं मार्केट में चालीस रुपये का लाया था, पूरी की पूरी तीन लरी, ठीक है। इसमें तीन पूरी लंबी स्ट्रिप थी ये, जिसको मैंने इसमें यूज़ कर लिया है काफ़ी, और थोड़ा सा मेरे पास बचा हुआ है। आगे की प्रोजेक्ट में मैं आपको उसे भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो ये देखिए ये इस तरीके से फिट कर लिया है। सेंटर में मैंने इसे मार्क किया, इसकी यहाँ पे मैं कटिंग करूँगा ताकि जो है हमारी जो लाइट है ट्रांसपेरेंट भी हो जाए, और जैसे हमें जितनी अकॉर्डिंग इसमें लाइट चाहिए अब उसे हम इसमें सेट करेंगे। मतलब एक काम तो हमारा हो गया। अगर हम इसमें सीधा पाँच वोल्ट की सप्लाई दें जब भी, भी क्या है ये हमारा यूज़ में आ जाएगा, ठीक है, मतलब कि जलने लगेगा। बट अगर मेरे को ब्राइटनेस कम ज़्यादा करना है तो उसे मैनेज करने के लिए अब हमें इसके अंदर एक सर्किट को लगाना होगा, जो कि बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है। तो जैसा कि आप सभी देख पा रहे होंगे यह है हमारा पूरा सर्किट जो कि मैंने इसमें फिट किया है। मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा, इसका डायग्राम दे दूंगा, बहुत ही आसान है। अगर आपको बिल्कुल नॉलेज की तो जरूरत है ही नहीं इसमें। आपको सीधा एक मैंने इसमें फोर वोल्ट का बैटरी लिया है, चार वोल्ट एक एम्पियर का। मार्केट में आपको ये इजीली बीस से पच्चीस रुपए में मिल जाता है। ये देखिए फोर वोल्ट वन एम्पियर का है, ठीक है। आप टू एम्पियर ले लेंगे तो और लाइट आपकी तेज होगी, ओके। उसके साथ हमने कनेक्शन के लिए इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल का बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आपको ज़रूरत पड़ेगा। इसमें एक मैंने लिया हुआ है स्विच, स्विच के हैं तो एक रजिस्टर है जिससे कि इसकी जो है लाइट को तेज कम किया जाता है। ये देखिए इस पर लिखा हुआ है स्विच 2018। मेरे पास एक पुराना पड़ा हुआ था इमरजेंसी लाइट की, मैंने उसको यहाँ से मूव कर लिया है, ठीक है। ये है मेरा एक पावर चार्जिंग के लिए मैंने पॉइंट दिया है जिसे कहते हैं डीसी कनेक्टर। और इसमें एक जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डायोड, बस। बाकी रजिस्टर और इंडिकेटर तो जो हमारा यूज़ होता है वो नॉर्मली यूज़ होता है हमारे जो एलईडी की सेफ्टी के लिए। तो ये एलईडी, स्विच और उसके साथ यहाँ पे आपकी बैटरी, और उस, इन सभी को कनेक्ट करता है एक डायोड के थ्रू, ठीक है, जो कि इसके सप्लाई को ज़्यादा और कम करने में मदद करती है और उसे वेरी करवाता है, ठीक है। इतना ही है, ये आपका सर्किट है। मैं आपको इसे आपके डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इसका लिंक, जहां से आप इसे डाउनलोड करके अच्छे से समझ पाएंगे। मैंने इसे ऐसे इसलिए बना दिया है ताकि आपको ईजिली ये समझ में आ पाएगा, ठीक है। तो इसमें आपको कोई कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ये देखिए यहाँ पे आपको एलईडी दिया हुआ है जो कि इंडिकेट करेगा कि हमारी जो बैटरी चार्ज हो रही है या नहीं। तो ये हमारा चार्जर, जैसे कि मैंने कटिंग कर लिया इसमें, हम डायरेक्ट चार्ज कर सकते हैं, थ्रू पिन भी चार्ज कर सकते हैं। तो ये देखिए आप यहाँ एलईडी के पास डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, जहाँ पे कनेक्टर है, कनेक्टर की ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ तीन चीज़ें चाहिए, एलईडी, बैटरी और ये स्विच, और एक डायोड यूज़ कर लें। आप इन तीनों को हटा सकते हैं, एलईडी को और 5 वोल्ट की जो चार्जर है उसको, ठीक है, और रजिस्टर को, तब भी सिंपली चल जाएगा, ठीक है। बाकी मैंने यूज़ किया ताकि ये सर्किट लॉन्ग टाइम चल सके, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए, ठीक है। ओके, देन अब देखिए हमारा जो सर्किट कुछ इस तरीके से ऊपर दिख रहा है। ऊपर मैंने रेगुलेटर स्विच लगा दिया है, जिससे कि मैं इसकी जो लाइट को तेज़ और कम कर पाऊँगा। आप बीच में देख पा रहे होंगे यहाँ पे मैंने इसे कनेक्ट किया आपस में, इंटरकनेक्ट, तो उस चीज़ की कोई कन्फ्यूजन मत लेना माइंड में, ठीक है। ये इसकी चार्जर है, नीचे एक साइड देख पा रहे होंगे आप, और उसके साइड में जस्ट ये है इंडिकेटर। जब हमारा लाइट जलेगा तो वहाँ पे इंडिकेटर शो करेगा कि हमारी लाइट जल रही है। तो ये देखिए अब चार्जर को मैं लगा रहा हूँ बोर्ड में, तो अब उसके बाद हम इसे सप्लाई दे के देखेंगे कि क्या हमारी लाइट जल रही है या नहीं। तो देखिए मैं भी फर्स्ट टाइम ही चेक कर रहा हूँ, मैंने इसे पहले चेक नहीं किया। ओके, सो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं इसको। और उससे पहले आप दे, तो ये मैंने लाइट को कनेक्ट कर दिया स्विच में, और ये देखिए ये इस तरीके से जल रहा है। बट अब हमें जो लाइट को है कम करना है तो क्या करेंगे, ये देखिए ये मैंने बढ़ा दिया, इसे फुल कर दिया लाइट को, अब मैंने इसे बंद कर दिया, ठीक है। अब इसमें धीरे से मैंने पहला पॉइंट, इसमें आप 5 टाइम इसे मूव करवा के अपने लाइट को एडजस्ट कर सकते हैं, थर्ड, फोर्थ, फिफ्थ, ठीक है। और उसके बाद माइनस में करेंगे फोर्थ, थर्ड। ये कैमरे की वजह से आपको दिख नहीं पा रहा होगा, बट इसकी जो लाइट है काफ़ी कम और तेज हो रहा है, ठीक है। उसके बाद इसे आप इजीली बंद कर सकते हैं, ठीक है। और चार्जिंग का आपको इंडिकेटर शो कर रहा है। सो आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। So thank you very much watching this video.